तेरी मंजिल तेरे अंदर तेरे रास्ते तेरी किस्मत तेरे हाथों चुन ले अपना सफर सफर तेरा हुनर हुनर तेरी कदर कदर।
हेलो एवरीवन, आज का जो टॉपिक है वो लेवल टू के लिए है, unit fifth, performing various plumbing related operation and procedures. तो उसमें जो है फिक्चर, फिक्चर क्या होता है? ए प्लम्बिंग फिक्चर ये एक ऐसा एक्सचेंजेबल डिवाइस होता है जो कि कनेक्टेड करता है हमारे प्लम्बिंग सिस्टम में। क्या करने के लिए? टू डिलीवर या ड्रेन आउट करने के लिए किसको? वाटर को। ओके, तो मोस्ट कॉमन प्लम्बिंग Fixtures कौन से कौन से हैं? That is bathtub, channel drain, drinking fountain, hose bib, kitchen sink, shower pipe, tapware, terminal valves, urinal, flush toilet. अब इसी में नेक्स्ट जो है दैट इज़ हमारे को बाद में जो प्रॉब्लम्स आती हैं दैट इज़ डिफेक्ट्स, और उनको हम कैसे ठीक करें दैट इज़ रिपेयर। ठीक है, तो हमारे जो Fixtures हैं, Fixtures हैं उसमें क्या-क्या डिफेक्ट आते हैं और उनको कैसे ठीक करना है। ठीक है, जैसे कि लीक पाइप, ठीक है, running toilet, low water pressure, ठीक है, पानी का कम आना, leaking hose bib, slow और clog drain, slump pump failure, water heater problem, jammed garbage disposal, sewer system backup. ये कुछ डिफेक्ट्स हैं। तो हम पढ़ेंगे कि ये डिफेक्ट्स जो हैं ये कैसे ठीक करने हैं और ये क्या होते हैं। तो लीक पाइप, तो सभी जानते हैं कि लीक पाइप क्या होता है। जो हमारी पाइप होती है उसके जो जॉइंट होते हैं, जहाँ पे हमने उनको जॉइंट किया होता है दो पाइप्स को, मोस्ट प्रॉबेबली वहीं पे लीकेज होती है। ठीक है ना, तो उस लीकेज को हम किस चीज़ से रुकाते हैं? टैपिंग करके। अगर हमने परमानेंट इलाज करना है तो हम उस चीज़ को रिप्लेस कर देंगे। अगर हमने टेम्परेरी करना है तो हम उस पर टैपिंग करेंगे, कंपाउंड यूज़ करेंगे या फिलर यूज़ करेंगे। ये देखिए, this is a leak pipe. Then running toilet. Running toilet जो होता है इसमें प्रॉब्लम्स बहुत आती हैं। क्या है कि ये एक तो कॉस्टली होता है, ठीक है, इसका जो काम होता है वो बहुत कॉस्टली होता है। तो जब ये लीकेज होता है तो इसकी वजह से कम से कम एक दिन में 200 गैलन वाटर के जो हैं वो क्या होते हैं, वेस्ट होते हैं। तो इसके पीछे जो मोस्ट कॉमन कारण है वो फ्लैपर वॉल्व्स होता है, जो कि कंट्रोल करता है वाटर को पास करता है टैंक से हमारे बाउल में। अब उसमें प्रॉब्लम आती है तो सारा सिस्टम ख़राब हो जाता है। तो इस चीज़ को ठीक करने के लिए हमारे को एक पूरी की पूरी टॉयलेट रिपेयर किट आती है, जो कि हमारे को किसी भी हार्डवेयर शॉप पे मिल जाती है। तो हमें वो पूरी की पूरी चेंज करनी पड़ती है। That is why ये बहुत ही कॉस्टली होता है। So next is low water pressure. अब लो वाटर प्रेशर क्या होता है? जैसे कि हमारी, हमारे घर में कहीं पानी आ रहा है तो क्या हो गया कि हमारे घर में पानी जो है वो प्रॉपर नहीं पहुंच रहा, ठीक है। तो that means हमारी पाइप में या तो कहीं लीकेज है, ठीक है, या तो वो लीक हो रहा है पानी कहीं से, या तो हमारी उस पाइप में कुछ क्राउडेड चीज़ें बन गई हैं, ठीक है। अब वो चीज़ ठीक करने के लिए हम क्या करते हैं, विनेगर यूज़ करते हैं, जो कि उसको क्लीन अप कर देता है, जिसकी वजह से हमारे घरों में प्रॉपर वाटर पहुंचता है, ठीक है। अब आ गया क्लॉग टॉयलेट। जो हमारा टॉयलेट बाउल होता है वो किसकी वजह से फिल हो जाता है? जो उसमें मिक्सचर ऑफ पेपर्स होते हैं, जैसे काफ़ी टॉयलेट्स में यूज़ होता है, पेपर्स यूज़ होते हैं, और जो हमारा ह्यूमन वेस्ट होता है वो पाइप के बाउल में इकट्ठा हो जाता है, वहाँ पे स्टिक हो जाता है। जब वो स्टिक हो जाता है तो वो मूवमेंट नहीं करने देता, हमारे जो मटेरियल है उसको मूवमेंट नहीं करने देता है। तो उस चीज़ को ठीक करने के लिए हम प्लगर का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो प्लगर जो है वो ऊपर से प्रेशर बनाता है ताकि वो उसको धक्का मार के आगे निकाल दे, ताकि वो क्लीन हो जाए और जैसे वर्किंग हो रही है वैसे वर्किंग हो। अगर वो भी पॉसिबल नहीं है, अगर उससे भी ठीक नहीं हो रहा है क्लॉग्ड हमारा, तो हम क्या करते हैं, सीवर स्नैक डालते हैं या ड्रेन अगर डालते हैं ताकि वो उसको लूज़ कर ले और हमारी जो ब्लॉकेज है वो ठीक हो जाए। ये देखिए, जैसे कि इस पाइप में दिखाया है, यहाँ पे ब्लॉकेज है, हम ऊपर से प्रेशर लगा रहे हैं ताकि वो उसको आगे धक्का मार के निकाल दे, ठीक है। This is a thank you.